सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि अब जो है आप सिर्फ आधार नंबर से जो है अपना bank balance check कर सकते हैं बिना अंगूठे के, यानी कि जो है आप सिर्फ आधार नंबर से जो है आप अपना bank balance check कर सकते हैं बिना अंगूठा लगाए हुए। लेकिन इसके लिए यहाँ पे कंडीशन है कि आपके Aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी जो है आप सिर्फ आधार नंबर से बिना अंगूठा लगाए हुए जो है आप अपना bank balance check कर सकते हैं। तो मैं आपको जो है इस वीडियो में सब कुछ कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ कि आपको कैसे जो है सिर्फ आधार नंबर से अपना bank balance check करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है बी एच I am Bhim. और जैसे ही आप भीम सर्च करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे भीम का ऑफिशियली ऐप आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को आपको अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है और जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आता है सिम वन और सिम टू, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, यानी कि जो है जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड है वो मोबाइल नंबर जो है आपके मोबाइल के अंदर सिम वन में है या सिम टू में है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे प्रोसीड। और जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है वेरीफाई मोबाइल नंबर लिख करके आ जाएगा और तीनों में यहाँ पे ग्रीन टिक लग जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं वेरिफिकेशन कंप्लीटेड यहाँ पे लिख करके आ चुका है। तो अब यहाँ पे आपको सबसे पहले फोर डिजिट का जो है पासकोड सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, क्योंकि जो है आप दोबारा से भीम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपसे पासकोड मांगा जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको चार अंक का जो है पासकोड सेट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे पासकोड सेट कर लेता हूँ। पासकोड सेट करने के बाद जो है आपको नीचे राइट पे क्लिक करना है और जैसे ही आप राइट पे क्लिक कर देंगे उसके बाद जो है आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे वो बैंक अकाउंट ऐड करना है जो बैंक का जो है आप बैलेंस चेक करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे जो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का bank balance check करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कुछ इस तरीके से सर्च कर लिए। तो आपको यहाँ पे बैंक का नाम सर्च करना है, देख सकते हैं यहाँ पे बैंक का नाम आ रहा है। तो आपको यहाँ पे सर्च करना है कि किस बैंक का जो है आपको बैलेंस चेक करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे सेंट्रल बैंक का बैलेंस चेक करना चाहता हूँ तो हम इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है प्लीज़ वेट लिख करके आ जाएगा और उसके बाद जो है आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा और यहाँ पे जो है आपका बैंक अकाउंट का जो है लास्ट का चार डिजिट जो है यहाँ पे शो कर जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है प्लीज़ वेट लिख करके आ जाएगा और उसके बाद जो है आप भीम एप्लीकेशन के अंदर साइन इन हो जाएंगे, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि आपको भीम एप्लीकेशन का इंटरफेस आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो है सबसे पहले क्या करना है, ऊपर पे आपको जो है यहाँ पे बैंक का नाम शो कर जाएगा तो इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है देख सकते हैं कि बैंक का नाम जो है आपको फिर से यहाँ पे शो कर जाएगा। तो आपको जो है इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं सेट यूपीआई पिन का। तो आपको जो है सेट यूपीआई पिन का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है, क्योंकि जो है आप फर्स्ट टाइम जो है भीम एप्लीकेशन के अंदर बैंक अकाउंट ऐड करेंगे तो यहाँ पे सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा। आपको पहला ऑप्शन मिल जाएगा डेबिट कार्ड का और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा आधार नंबर का। तो आपको क्या करना है, आपको जो है सिर्फ आधार नंबर से बैंक बैलेंस चेक करना है। तो आपको यहाँ पे जो है आधार नंबर का जो ऑप्शन है इस ऑप्शन को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो चलिए मैं इस ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे जो है प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा, प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे फिर आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है और जैसे ही आप एक्सेप्ट पे क्लिक कर देंगे तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको अपने Aadhar Card के जो है स्टार्टिंग का सिक्स डिजिट नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको अपने Aadhar Card के स्टार्टिंग का यानी कि जो है शुरू का छः अंक आपको यहाँ पे डालना है। जैसे ही आप जो है अपने Aadhar Card के स्टार्टिंग का छः अंक डाल देंगे तो ऑटोमेटिक नेक्स्ट हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे जो है Aadhar Card के स्टार्टिंग का छः अंक डाल देता हूँ। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओटीपी डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है इंटर आधार छः डिजिट ओटीपी, यानी कि जो है आधार के तरफ से आपके मोबाइल नंबर पे जो है ओटीपी रिसीव हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं ओटीपी डाल देता हूँ और यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल जाता है राइट का, तो राइट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे ओटीपी डाल के राइट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे बैंक की तरफ से ओटीपी रिसीव हो जाएगा। जब आप जो है आधार की तरफ से ओटीपी जो है डाल देंगे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है आपको बैंक की तरफ से ओटीपी आ जाएगा। देख सकते हैं इंटर छः डिजिट बैंक ओटीपी। तो आपको यहाँ पे जो है बैंक की तरफ से जो ओटीपी रिसीव हो जाएगा वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद जो है आपको राइट पे टिक कर देना है। तो चलिए मैं ओटीपी डाल के राइट पे टिक कर देता हूँ। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे छः डिजिट का जो है यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो है चार अंक का यूपीआई पिन सेट कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको चार अंक का यूपीआई पिन सेट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे चार अंक का यूपीआई पिन सेट कर लेता हूँ और आपको जो है राइट पे क्लिक कर देना है। तो आपको अपने अकॉर्डिंग चार अंक का जो है यूपीआई पिन सेट कर लेना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे जो है कंफर्म यूपीआई पिन डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। देख सकते हैं confirm four digit UPI pin, जो यूपीआई पिन आप पहले चार अंक का सेट किए हैं वही यूपीआई पिन आपको यहाँ पे जो है चार अंक का डाल देना है और उसके बाद जो है आपको राइट पे टिक कर देना है। और जैसे ही आप राइट पे टिक कर देंगे आपका जो है यूपीआई पिन यहाँ पे सेट हो जाएगा। जब आपका जो है यूपीआई पिन यहाँ पे सेट हो जाता है उसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो चलिए मैं यहाँ पे बैक कर लेता हूँ। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे बैक आ जाना है और एक स्टेप, और यहाँ पे आपको क्या करना है तो फिर से जो है आप होम पेज पे चले आएंगे। उसके बाद जो है आपको फिर से यहाँ पे जो है बैंक का ऑप्शन दिख जाएगा ऊपर पे, तो आपको इस पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको चेक बैलेंस का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे चार डिजिट का जो है यूपीआई पिन डालने का ऑप्शन मिल चुका है। तो मैं आपको बता दूं जो यूपीआई पिन आप सेट किए हैं वो यूपीआई पिन यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे जो है स्क्रीन आपको ब्लैक दिख रहा होगा सिक्योरिटी पर्पस के लिए, तो मैं आपको बता दूं जो यूपीआई पिन जो है आप आधार नंबर से सेट किए हैं वो यूपीआई पिन आपको यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं यूपीआई पिन डाल देता हूँ। उसके बाद जो है आप राइट पे टिक कर देंगे। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे bank balance check हो जाएगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पे जो है bank balance check हो चुका है, जैसे कि यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि आप जो है सिर्फ आधार नंबर से अपना बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं बिना अंगूठा लगाए हुए, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यही एक रियल तरीका है। अगर आप इस तरीके से जो फॉलो करते हैं तो आपका जो है बैंक बैलेंस बिना अंगूठा लगाए हुए सिर्फ आधार नंबर से चेक हो जाएगा। तो आप कुछ इस तरीके से जो है आप आधार नंबर से अपना bank balance check कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, comment कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.